चलिए स्टार्ट करते हैं। आज एक और नई बच्ची से मिलते हैं, AKANKSHA KUMARI, जिनकी ऑल इंडिया रैंक 364 है, उनको एनआईटी कुरुक्षेत्र मिला है। आकांक्षा यूपी वाराणसी से है। तो आकांक्षा, सबसे पहले आपको एनआईटी कुरुक्षेत्र और 364 रैंक के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। इसके साथ साथ क्योंकि आपका आईजीटीयू में भी हुआ था, ये अलग बात है आपने नहीं लिया, तो दोनों कॉलेज के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
तो आकांक्षा, आपने ये रैंक जो है वो फाइनल ईयर के साथ अचीव की है, ओके?
Yes sir.
तो मैं चाहूंगा कि आपकी जो सक्सेस जर्नी है वो आप मुझे बताएं और बच्चों को भी, क्योंकि ये जो सेशन होता है ये सुन के कई बच्चों के लाइफ के डिसीजन लेने में ये सेशन बहुत हेल्प करते हैं। तो आपने सबसे पहले तो ये कब सोचा कि मुझे एमसीए करना है, फिर NIMCET के लिए आपने कब से प्रिपरेशन की, आपका प्रिपरेशन का तरीका क्या था, और फाइनल ईयर के साथ दोनों में आपका मैनेजमेंट कैसे था, जो आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज देते थे इम्पीटस की, उसमें से आप पेपर को एनालिसिस कैसे करते थे। मैं चाहूंगा ये सारी चीजें आप बहुत डिटेल में बताएं।
Okay sir. तो सर मुझे ट्वेल्थ के बाद जब मैंने आईआईटी के लिए प्रिपरेशन की तभी मुझे पता था कि एक एनआईटी में जाने के लिए हम एमसीए से भी जा सकते हैं। बट क्योंकि मेरा आईआईटी में नहीं क्रैक हुआ तो मैंने ये डिसाइड कर लिया कि मैं बीसीए करूंगी, बीसीए के बाद मैं एमसीए करूंगी। तो मैंने बीसीए में अपने रीजनल कॉलेज में एडमिशन ले लिया। बट क्योंकि बच्चे बहुत सारे ये करते हैं कि वो ले तो लेते हैं बीसीए में एडमिशन, बट वो प्रिपेयर NIMCET के लिए करने लगते हैं। बट मैंने अपने सब्जेक्ट्स पे ज़्यादा फोकस किया और मैंने लास्ट ईयर में जनवरी से मैंने स्टार्ट किया था प्रिपरेशन करना NIMCET के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने टू थ्री मंथ्स तो मैथ्स पे ज़्यादा फोकस किया। उसके बाद जब हमारा टाइम पास आता गया तो अप्रैल में मैंने रीजनिंग भी स्टार्ट किया, उसके साथ मैं डेली वन आवर कंप्यूटर को देती थी। तो हमारा एग्जाम भी पोस्टपोन हो गया था और अप्रैल में आपने मैजिकल कैप्सूल लॉन्च किया था, तो उसी टाइम मैंने वो ज्वाइन किया। मैं वहां से डेली टेस्ट देना स्टार्ट किया और ऐसे करते करते प्रोग्रेस में मेरे स्टार्टिंग में मार्क्स तो काफी लो आते थे, अबाउट नियर अबाउट 350 मार्क्स मेरे आए हुए हैं। और ऐसे करते करते जब हम जुलाई तक आए थे, मैंने वो 50 टेस्ट सीरीज के सारे टेस्ट दिए हुए थे, तो फिर मेरे मार्क्स 600, 650 ऐसे ऐसे आते थे। तो उससे काफी कॉन्फिडेंस बूस्ट होता था। बाकी जो भी क्वेश्चंस गलत होते थे उसके लिए मैं एक रजिस्टर मेंटेन करती थी जिसमें मैंने सारे क्वेश्चंस लिख रखे थे, उसके क्या डिफरेंट अप्रोच हो सकते हैं और मैंने क्या गलत किया कि किस गलती की वजह से वो गलत हो गया, वो भी साइड में नोट करती थी। तो एंड में मेरे पास 2 रजिस्टर हो गए थे, तो मैंने रिवीजन उसी को किया। तो उससे मुझे ये पता था कि मेरे, मैंने कहाँ कहाँ गलती की जिससे मैं आगे नेक्स्ट टाइम उसे ना कर सकूँ। तो पूरा इम्प्रूवमेंट तो मेरा ऐसे ही चला था। बाकी जब हमें ये पता चला कि हमारा टाइम शिफ्ट हो चुका है तो उसके लिए मैंने शेड्यूल अपना पूरा चेंज किया। 7 बजे मैं उठ जाती थी और 9 से 11 मैं टेस्ट जरूर देती थी डेली। मैं वेल हूँ या ना हूँ, जो भी हो मुझे टेस्ट देना है। तो उससे भी काफी इम्प्रूव होता है। और जब एग्जाम में देने जाते हो तो इन्वायरमेंट थोड़ा फैमिलियर लगता है कि हाँ हमें 2 घंटे बैठने हैं, हम कर सकते हैं, तो इससे भी काफी हेल्प होती है।
तो आकांक्षा, आपने काफी कम समय में इतनी अच्छी रैंक दी है जनवरी से, पर एक प्लस पॉइंट है जो आपने बोला, जो आपके फाइनल में सिलेक्शन में कहीं ना कहीं जिसने हेल्प करी।
Yes sir.
एक तो आपको ट्वेल्थ में ये आईआईटी का एग्जाम दिया, बाई चांस नहीं हुआ। देखिए जेई में दो तीन रीजन होते हैं, एक तो जेई में तीन सब्जेक्ट होते हैं, physics chemistry math.
Yes sir, that was the problem.
फिर हमने कब से प्रिपरेशन जेई की स्टार्ट की, क्योंकि जेई में बच्चे एट नाइन से भी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं और कई बार हम लेट करते हैं तो वो एक कॉम्पिटिशन होता है, है ना, और उस समय हम इतना कर, समझ नहीं पाते।
Yes sir.
तो आपने जो बीसीए के साथ ये माइंड पहले से आपका सेट था कि मुझे NIMCET देना है, भले ही आपने तैयारी लेट की, पर वो माइंड सेटअप होना ही बहुत बड़ा होता है। क्या होता है, जब तक हमें ये नहीं पता हो कि हमें करना क्या है, जब तक हम कंफ्यूज रहते हैं। आपके साथ ये कोई दिक्कत नहीं थी, ये आपका फर्स्ट ईयर से बिल्कुल क्लियर था क्या करना है। जेई की जो तैयारी की थी वो कहीं ना कहीं आपको इसमें भी हेल्प करी। और फिर जब आपने जनवरी से प्रिपरेशन स्टार्ट की, उसके बाद जब टेस्ट सीरीज से जुड़ गया तो वो टेस्ट भी आपने टाइम पे दिए, रेगुलरिटी के साथ दिए। तो ये सही सारी चीजें ऐसी होती है जिनसे मिलके एक अच्छा रिजल्ट मिलता है और उसमें आपकी बातों से समझ में आ रहा है आपने सारी चीजों को काफी डिसिप्लिन के साथ मेंटेन किया। तो आकांक्षा, ये बताओ मुझे आप कि जब कॉलेज के एग्जाम्स भी आपके बीच में आए होंगे या College की पढ़ाई, तो दोनों का Management कैसा था आपका?
Yes sir. Yes sir. सर तो मैनेज क्या होता था कि कॉलेज की क्लासेस तो हमें अटेंड करने ही करने हैं, हम उसे स्किप नहीं कर सकते। तो उस टाइम पे टीचर्स को मैं म्यूट करके अपना पढ़ती थी, पढ़ती सब्जेक्ट ही थी, बट क्योंकि हमें दो घंटे वहाँ दो तीन घंटे क्लासेस के लिए पढ़ने हैं, तो ठीक है टीचर ने पढ़ा है, हाँ ये वाले टॉपिक क्लियर है, कोई बच्चा उस टाइम पे डाउट पूछा या टीचर किसी और को समझा रहा है तो उस टाइम पे मैं उसके क्वेश्चन सॉल्व कर रही थी, जिससे मेरे जो सब्जेक्ट वाले हैं वो उसी टाइम पे मेरे क्लियर होते थे, तो मुझे अलग से उसके लिए नहीं पढ़ना बैठता था। उसके बाद मैं शांति से बैठ के अपने NIMCET के लिए प्रिपेयर करती थी शाम को। तो ये बहुत मेन होता है कि आप अपने सब्जेक्ट्स कैसे मैनेज कर रहे हैं। और लास्ट ईयर फाइनल ईयर में हमारे पास थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, तो उसके लिए तो एक वीक पहले ही मैनेज कर लिया, और ऑनलाइन एग्जाम के तो फायदे हैं ही।
ऑनलाइन एग्जाम का भी काफी फायदा मिला। अच्छा आकांक्षा, आप अपने जूनियर्स को स्पेशली जो first year second year final year में है उनको क्या मैसेज देना चाहोगे, और आपने कोई स्पेसिफिक बुक, कोई पर्टिकुलर बुक्स या बेस बुक को ही कवर करते हुए चला, वो जरूर बताएं आप।
हम्म। सर तो फर्स्ट ऑफ ऑल बुक्स के लिए तो मैंने आर डी शर्मा ऑब्जेक्टिव करी थी, उसके बाद रीजनिंग के क्वेश्चंस तो मैं टेस्ट सीरीज से ही कर दी थी, और NIMCET के प्रीवियस ईयर पेपर्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस तो हमारे लिए यही होते हैं, क्योंकि इंटरनेट पे क्या होता है कि एसएससी लेवल के भी एग्जाम से सारे पेपर्स पढ़े थे तो भटकना तो लाजमी है। तो उसके लिए अपने पेपर को फॉलो करो कि क्या क्या पैटर्न कैसे हैं, और पहले उनके एक बार गो थ्रू हो जाओ कि क्या क्या कैसे करना है, तो उस हिसाब से हम फिर मैनेज कर सकते हैं कि खुद को क्या आता है क्या नहीं। तो मेन फैक्टर तो सेल्फ इवेल्युएशन है, उसी के बेसिस पे हमें सब करना है। और कंप्यूटर के लिए भी मैंने वो कंप्यूटर का सिलेबस तो काफी कम है, तो मैंने प्रतीक सर के लेक्चर्स फॉलो कर लिए थे।
ओके, चलो काफी अच्छा लगा आकांक्षा आपसे बात करके।
हम्म।
अब आप ऐसे ही एनआईटी में भी खूब परफॉर्म करो, आपके फोकस काफी क्लियर है, आप कंफ्यूज नहीं होते और ये बात आपको आगे भी हेल्प करेगी। तो आप ऐसे ही एनआईटी कुरुक्षेत्र में भी परफॉर्म करो और अच्छा प्लेसमेंट लो। और जो बच्चे कभी भी मिसगाइड होते हैं या जिनको कहीं पे लगता है कि वो कुछ गलत लाइन में जा रहे हैं या उनको डायरेक्शन की जरूरत है, तो आप उन्हें जरूर गाइड करें, क्योंकि आज मिसगाइड करने वाले बहुत मिल जाएंगे, गाइड करने वाले कम मिलेंगे। और Impetus Gurukul एक फैमिली है, उससे जुड़ा हुआ हर बच्चे को मैं बोलता हूँ कि हर एक बच्चे को हर एक बच्चे को गाइड करना है।
Yes sir.
तो धीरे धीरे हम देखेंगे कि एक अच्छी एजुकेटेड फैमिली हमें धीरे धीरे मिलेगी। तो once again all the best and congratulation.
Thank you sir.
Thank you बेटा।